जय हिंद जय भारत दोस्तों, कैसे हैं आप सब। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो बहुत ही आसान सा टॉपिक है जो कि आप सब जानते भी होंगे और कुछ लोग जानते भी नहीं होंगे। तो गाइज आज का जो हमारा टॉपिक है ना वो क्या है, संचरण। और साथ ही आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले क्या है वो है ushma ka suchalak, और साथ ही हम समझेंगे क्या usma ka kuchalak। तो आज के इस वीडियो में हम यही जानेंगे। अगर ये सब आपको पहले से पता है तो आप इस वीडियो के नीचे लिख कर जा सकते हैं। तो आइए दोस्तों बहुत ही गहराई से जानते हैं। तो आप सभी का हमारे इस प्लेटफॉर्म SCIENCE MAHAL पर स्वागत है। तो आप वीडियो को एंड तक देखिए और यहाँ पर आप आसानी से समझने का प्रयास कीजिए। और गाइज यहाँ पर आप देखेंगे तो आपको बहुत ही आसानी से मिल क्या रहा होगा संचरण। क्या आपको मिल रहा है संचरण? ओहो संचरण। तो यहाँ पर अगर आपसे पूछ दिया जाए कि संचरण किसे कहते हैं, संचरण क्या होता है, संचरण से आप क्या समझते हैं, संचरण का परिभाषा क्या होता है, संचरण का मतलब क्या होता है, अगर आपसे कुछ भी पूछ दिया जाए तो बस आपको वही लिखना है जो आपको आता है। ओके, तो संचरण का अगर हिंदी हम देखें तो वो क्या होता है, वो आपको एक होता है हमारा स्थानांतरण यहाँ पर होता है। तो ये छोटी सी बात है। और यहाँ पर आप देखेंगे तो इसका जो इंग्लिश है ना वो क्या होता है, transmission यहाँ पर होता है। तो ये छोटी सी बात क्या आपको सुनाई पड़ रही है? जी हाँ, संचरण का हमारा एक और नाम क्या होता है, स्थानांतरण, और एक हमारा होता है transmission. तो स्थानांतरण से हमारा ये मतलब निकलता है कि एक जगह से दूसरे जगह जाना। तो यहाँ पर परिभाषा में वही लिखा हुआ है कि एक जगह से दूसरे जगह जाना। यहाँ पर देख सकते हैं परिभाषा में लिखा हुआ होगा कि कोई भी वस्तु एक जगह से दूसरे जगह जाता हो तो उसे हम कहते हैं संचरण। अब आपको यहाँ पर समझना ये है कि संचरण आखिर इस तरह से कैसे हो सकता है। तो अगर आप आसानी से समझेंगे तो बहुत ही आसान है। यहाँ पर आप देखने का प्रयास कीजिए। संचरण में परिभाषा लिखा हुआ है कि कोई भी वस्तु एक जगह से दूसरे जगह जाता हो तो उसे हम क्या कहते हैं, संचरण यहाँ पर कहते हैं। लाइक अगर बात करें तो उष्मा, अगर उष्मा एक जगह से दूसरे जगह जाता हो तो आपको क्या कहलाएगा, usma ka sancharan, ठीक है। और गाड़ी एक जगह से दूसरी जगह जाता हो, यानी यहाँ पर गाड़ी है और यहाँ पर आ गया, तो आपको क्या जगह चेंज हुआ कि नहीं हुआ, स्थानांतरण यहाँ पर हुआ कि नहीं हुआ। तो यहाँ पर आप आसानी से देखेंगे तो गाड़ी एक जगह से दूसरी जगह गया तो वो आपको क्या कहलाएगा, गाड़ी का संचरण। अगर आपका रक्त यानी खून, यानी आप इंग्लिश में कहें तो ब्लड, अगर ब्लड एक जगह से दूसरे जगह जाएगा तो आपको क्या कहलाएगा, रक्त संचरण। ओके, अगर वहीं पर पानी जाएगा तो आपको क्या कहलाएगा, पानी संचरण। लेकिन आपने पढ़ा भी होगा क्या, तो यहाँ पर आपने पढ़ा भी होगा अगर उसमें जाएगा एक जगह से दूसरी जगह तो usma ka sancharan। अगर गाड़ी जाएगा तो आपने पढ़ा होगा कि गाड़ी और रक्त खून जाएगा, यानी आप समझ सकते हैं गाड़ी और रक्त जाएगा किसी दूसरे जगह तो आपने पढ़ा होगा परिवहन के बारे में।
ठीक है। और इसके बाद आपने पढ़ा होगा कि अगर जल एक जगह से दूसरी जगह जाएगा तो आपको क्या कहलाता है, जल चक्र यहाँ पर कहलाता है। तो ये छोटी-छोटी सी बातें होती है जो कि आपको इजी वे में आपको ख्याल रखना पड़ेगा। ओके, तो यहाँ पर आपको समझ आ रही है या नहीं आ रही है? जैसे आप ऐसे समझेंगे तो यहाँ पर कोई डग है, ठीक है, और यहाँ पर भी कोई डग है, और यहाँ पर भी कोई डग है, और यहाँ पर भी कोई डग है। यहाँ से हम जैसे ही उष्मा दिए तो उष्मा को हम जैसे ही देते हैं तो क्या हो जाएगा कि धीरे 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 यहाँ पर भी आ जाएगा उष्मा। यानी आपने देखा ही होगा कि जब घरों में खाना बनती है तो कोई डग के ऊपर कोई डग रख दिया जाता रख दिया जाता है तो वो क्या हो जाता है, आसानी से वहाँ पर गर्म हो जाता है। और उसके ऊपर भी अगर एक और डग रख दे तो वो भी आसानी से गर्म हो जाता है। तो इस तरह से आप समझ सकते हैं वहाँ पर हुआ क्या, उष्मा का वहाँ पर गमन हुआ, यानी एक जगह से दूसरी जगह वहाँ पर उष्मा फैल गया। तो आप इजी वे में समझिए कि उष्मा का फैलना, जी हाँ, उष्मा का फैलना आपको क्या कहलाता है, उष्मा का संचरण। तो यहाँ पर संचरण में आपको ख्याल क्या रखना है, आपको ख्याल रखना है किसी भी चीज़ को फैलना, ठीक है। तो यहाँ पर ये छोटी सी बात है जो कि आप इजी वे में समझ सकते हैं। और अब अगर आपको यह समझ आ गया हो तो अब हम बढ़ते हैं आगे की ओर। तो आइए दोस्तों बढ़ते हैं आगे की ओर और समझते हैं कि उष्मा का सुचालक हम किसे कहते हैं, उष्मा का सुचालक क्या है, उष्मा का सुचालक से आप क्या समझते हैं, यही सब अब हम समझते हैं। तो यहाँ पर बहुत ही आसानी से आपको दिख रहा होगा उष्मा का सुचालक। अगर हम इसका इंग्लिश देखें तो क्या होता है, good conductor of heat, ठीक है। तो अब इसको समझना कैसे है, तो यहाँ पर परिभाषा में लिखा क्या होगा आप यहाँ पर समझिए। तो यहाँ पर परिभाषा में लिखा हुआ है कि जिन पदार्थों से होकर उष्मा का संचरण, जी हाँ संचरण यहाँ पर आ चुका है। तो संचरण का मतलब मैंने आपको बताया क्या रखा है, फैलाव, ठीक है। तो जिन पदार्थों से उष्मा एक जगह से दूसरे जगह यानी फैलता हो तो उसे हम क्या कहते हैं, उष्मा का सुचालक कहते हैं। जैसे अगर आप यहाँ पर इजीली समझेंगे तो यहाँ पर आप ध्यान दीजिए, जैसे यहाँ पर लिखा क्या हुआ है, लोहा, जी हाँ, और साथ ही तांबा, एल्युमिनियम, कॉपर, सोना, जस्ता आदि। तो ये सब में क्या होता है, उष्मा एक जगह से दूसरी जगह जाता है, फैलता है, यानी संचरण होता है। तो वही आपको क्या कहलाता है, उष्मा का सुचालक यहाँ पर ये सब कहलाएंगे। ऐसे आप अगर आप समझेंगे तो यहाँ पर क्या है, यहाँ पर मानते हैं ये क्या है, लोहा है, ठीक है, यहाँ पर ये लोहा है, ठीक है। और इसके बाद हमारा क्या आ जाता है, मान लेते हैं यहाँ पर तांबा है, और तांबा के बाद हमारा एल्युमिनियम है, और, और एल्युमिनियम के बाद हम समझते हैं कॉपर है, और कॉपर के बाद हम समझते हैं कि ये सोना है। अगर जैसे ही इन सब में अगर हम उष्मा देते हैं तो क्या हो जाएगा कि ये सब के सब यहाँ पर धीरे धीरे गर्म हो जाएंगे। क्या मेरी आवाज़ आपको बहुत ही आसानी से सुनाई पड़ रही है कि यहाँ पर हम जैसे ही उष्मा देंगे जैसे यहाँ पर हीट मिलेगा तो सभी के सभी बारी बारी से क्या हो जाएंगे, गर्म यहाँ पर हो जाएंगे। लेकिन अब बात रही गई ये ushma ka kuchalak, suchalak आपको आई कि नहीं आई? अगर ushma एक जगह से दूसरी जगह गया तो आप यहाँ पर समझ सकते हैं कि उसे हम क्या कहेंगे, ushma ka suchalak यहाँ पर कहेंगे। जैसे आप ushma ka suchalak किसको कहेंगे, तो हमारा आ जाता है लोहा, तांबा, एल्यूमिनियम और कॉपर, सोना, जस्ता इत्यादि। तो ये छोटी छोटी सी बात है, आप इजी वे में समझ सकते हैं। क्या आपको यहाँ तक की बात समझ आई कि नहीं आई? आई कि नहीं आई? अब हम बढ़ते हैं ushma ka kuchalak, ठीक है। तो अब हम समझते क्या है ushma ka kuchalak, और यहाँ पर आप ध्यान दीजिए, और यहाँ पर आप ध्यान दीजिएगा तो आपको आसानी से मिल जाएगा ushma ka kuchalak, यानी अगर हम इंग्लिश में बात करें तो poor conductor of heat. तो यहाँ पर आप देखेंगे तो आपका जो परिभाषा है वो क्या है, इजीली यहाँ पर आप समझेंगे। तो यहाँ पर परिभाषा में क्या हुआ है, लिखा क्या हुआ है कि जिन पदार्थों से होकर ushma का sancharan, यानी कोई भी पदार्थ यहाँ पर है, जैसे आप प्लास्टिक है, लकड़ी है, कागज है, सूती कपड़ा है, रबड़, ईंट है, तो जिन पदार्थों से ushma का sancharan यानी फैलाव नहीं होता हो, यानी एक जगह से दूसरी जगह नहीं जाता हो, तो उसे उन्हें हम क्या कहेंगे, ushma ka kuchalak यहाँ पर कहेंगे। अगर आप ऐसे समझेंगे तो यहाँ पर मानते हैं ये लकड़ी है, ओके, ये लकड़ी है और इसके ऊपर क्या है, लकड़ी के ऊपर आपको लकड़ी है, लकड़ी के ऊपर भी एक और लकड़ी है, और लकड़ी के ऊपर और कुछ भी रबड़ है, ईंट है, आपको ये सब है। अगर यहाँ पर अगर लकड़ी गर्म हो जाती है तो क्या धीरे धीरे ये सब भी गर्म हो जाती है? नहीं गर्म होती है। तो आप इस प्रकार भी यहाँ पर समझ सकते हैं। आई कि नहीं आई? गाइस यहाँ पर आपको आसानी से दिख क्या रहा है, आप मेरे को देखकर बताइए कि यहाँ पर दिख क्या रहा है। तो आप आसानी से दिखेंगे तो जिन पदार्थों से ushma का sancharan नहीं होता हो तो उसे हम क्या कहेंगे, ushma ka kuchalak यहाँ पर कहेंगे। तो यहाँ पर प्लास्टिक, लकड़ी, कागज, सूती कपड़ा और साथ ही रबड़, ईंट इत्यादि, यानी यहाँ पर आदि लिखा हुआ है। तो आप ये सब आसानी से समझ सकते हैं कि जिन पदार्थों से ushma जगह जगह दूसरी जगह फैलता नहीं हो तो वो आपको क्या कहलाता है, ushma ka kuchalak यहाँ पर कहलाता है, ठीक है। तो यहाँ पर ushma के kuchalak में जो हमारा पदार्थ आ जाता है वो आ जाता है प्लास्टिक, लकड़ी, कागज, सूती कपड़ा, रबड़, ईंट इत्यादि। तो ये छोटी छोटी सी बात आप बहुत ही आसानी से समझ गए होंगे। अगर आपको इस वीडियो में अगर ये सब समझ आ गई हो, अगर ये सब जानकारी अगर आपको आ गई हो तो आप इस वीडियो के नीचे जरूर लिखिएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आज के इस वीडियो में हम सीखे क्या है, sancharan क्या होता है, sancharan से आप क्या समझते हैं, sancharan किसे कहते हैं, कुछ भी रहे ना, आपको जो आता है वही लिखना है, ओके। तो आप इस वीडियो में देख लिए हैं, लगता है आपको भी कुछ ना कुछ इस वीडियो से नॉलेज, कुछ ना कुछ जानकारियाँ इस वीडियो से प्राप्त हो गई हो। अगर आपको इस वीडियो से कुछ जानकारियाँ प्राप्त हो गई हो तो यार प्यारा सा एक लाइक कर देना, प्यारा सा एक लाइक ठोक दो और साथ ही नीचे सब्सक्राइब होगा उसको पर भी ठोक दो, उसको पर भी दबा दो, ओके। तो मिलता है आपका भाई एक और नए दिन और नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बने रहो और जुड़े रहो, जुड़े रहो। और साथ ही कोई दिक्कत हो ना तो नीचे यार ज़रूर लिखना, ठीक है। तो bye bye, take care, best of luck.